साईं की बात। बच्चे, ज़्यादा मत सोचो मेरे बच्चे। जो तुम्हारी ये नकारात्मक सोच है ना मेरे बच्चे, इसे दूर करो मेरे बच्चे। इसी के कारण ना तुम अपना स्वास्थ्य और अपना मन खराब कर लेते हो। आगे जो होना है वो तो तुम्हारे साईं के हाथ में है। तो फिर सोच सोच कर क्यों परेशान होते हो मेरे बच्चे? तुम्हारा भविष्य, तुम्हारी हर एक चीज़ तुम्हारे साईं के हाथ में है। जब तुमने साईं को सौंप दिया है तो चिंता किस बात की मेरे बच्चे? क्यों चिंता करते हो? और तुम जानते हो, तुम अपनी सोच से बढ़कर ना बहुत कुछ कर सकते हो। इन चीज़ों पे ध्यान देने के वजह कि तुम्हें क्या करना है, कैसे करना है, करो मेरे बच्चे। मैं तुम्हारे साथ हूँ, मैं तुम्हें विजयी बनाऊंगा। बिल्कुल चिंता मत करो। चिंता नहीं मेरे बच्चे, चिंतन किया करो। तुम्हारा साईं है ना, तुम्हारा साईं सब करेगा। और सुनो, मैं जानता हूँ मेरे बच्चे, तुम किसी को दावत देना चाहते हो और तुम मुझसे पूछते हो कि साईं कैसे होगा, हो पाएगा कि नहीं हो पाएगा, उलझ जाते हो। तुम्हें लगता है कि जितना बजट, जितना हिसाब तुमने बनाया है उस हिसाब से सब अच्छे से हो जाए। तो सुनो मेरे बच्चे, समय निकट आने दो मेरे बच्चे, मैं तुम्हारे लिए रास्ता निकाल दूंगा और वो रास्ता तुम्हारे आसपास से ही होगा। जो खोजना है अपने हिसाब से खोजो, लेकिन मेरे बच्चे कम से कम में ही ना बेहतरीन हो जाएगा। तुम बिल्कुल चिंता मत करना, सब होगा। जब तुमने अपने साईं को कार्य सौंपा है तो बस सब हो जाएगा, बेहतरीन होगा मेरे बच्चे, और लोग तुम्हारी वाहवाही भी करेंगे। देखना मेरे बच्चे। और मेरी कुछ बच्चियां साप्ताहिक परायण शुरू करना चाहती हैं तो उन्हें स्वीकृति है, वो करो मेरे बच्चे, और मन से और लगाव से करना। और सुनो, जो तुम्हारा मन करता है, जैसे करता है, जिस विधि विधान से करता है ना, उस तरीके से करना मेरे बच्चे। किसी से मत पूछना, क्योंकि तुम्हारा साईं हमेशा तुम्हारी पूजा को स्वीकार करता है जैसे तुम करते हो मेरे बच्चे। मैं तुम्हारी हर तरीके से की गई पूजा पाठ को स्वीकार करता हूँ। तुम जिस भी तरह करो, बस मन लगा कर करो। मैं तुम्हें बहुत सारा आशीर्वाद भी देता हूँ मेरे बच्चे। और सुनो, मैं जानता हूँ कि तुमने जो सोचा है ना, वो बहुत अच्छा सोचा है कि यदि किसी के अंक कम आए हैं ना, या वो उत्तीर्ण नहीं हो पाया, तो कोई बात नहीं। ऐसा नहीं कि आगे तुम जीत नहीं पाओगे, तुम आगे हारोगे, ऐसा नहीं है। जब तुम्हारे साईं ने तुम्हारा हाथ पकड़ लिया है ना, तो किसी से तुलना मत करना मेरे बच्चे। बस ये बुरी आदतें होती हैं कुछ लोगों की जो तुलना करते हैं, और ख़ास तौर से अगर घर वाले हो तो तकलीफ़ ज़्यादा होती है। लेकिन तुम अपने अंदर से मजबूत बन चुके हो और तुम्हारे घर वाले भी बन जाएंगे। लेकिन तुम बिल्कुल चिंता मत करो मेरे बच्चे। जो तुम्हारी ये सोच है ना कि आज गिरोगे लेकिन फिर उठकर जीतोगे, वो बहुत अच्छी सोच है मेरे बच्चे। यही सोच तुम्हें रखनी है और इसी तरह से मजबूत बनकर आगे बढ़ना है। तुम जीतोगे ना मेरे बच्चे। और सुनो, जिस समस्या से, जिस परेशानी से तुम परेशान हो ना अभी, तो चिंता मत करो, उसका समाधान भी हो जाएगा।
और जो तुम्हारा स्वास्थ्य डगमगा रहा है ना तो रोज़ मेरे आगे एक दीपक जलाना और बाद में कष्ट निवारण मंत्र करना, फिर देखना सारी बीमारियाँ तुम्हारी खत्म हो जाएँगी जड़ से मेरे बच्चे। और अपने कुछ बच्चों से कहना चाहता हूँ, जो मुझसे हमेशा कहते हैं ना, शिकायतें करते हैं कि उनकी ज़िंदगी में मैंने बहुत संघर्ष दिया है, तो सुनो मेरे बच्चे, संघर्ष सबको करना पड़ता है। हर ईश्वर ने भी किया और मैंने भी किया अपने जीवन काल में, क्योंकि संघर्ष तो आम है मेरे बच्चे, लेकिन जो संघर्ष से जूझ कर उठता है ना, जो उठकर बाहर निकल जाता है, तो वही विजयी रहता है। और वो शक्ति सबके अंदर होती है, सिर्फ पहचानने की बात है। और तुम भी उठो ना, तुम्हारे अंदर भी शक्ति भी है और वो हिम्मत भी है। तुम हर परिस्थिति से बाहर निकल सकते हो, किसी को कोसने की ज़रूरत नहीं है, ना खुद को, ना मुझे और ना ही इस परिस्थिति को। बस वहाँ से बाहर निकलना है तुम्हें। यही जीवन की परीक्षा है मेरे बच्चे। अगर तुम इस जीवन की परीक्षा से एक बार पूरी तरह बाहर निकल गए ना, तो तुम जिंदगी भर आराम से रहोगे। बस तुम्हें तैयार होना है अपने मन से मेरे बच्चे। बाकी तो तुम्हारा साईं सब संभाल लेगा मेरे बच्चे, मैं सब संभाल लूँगा। और सुनो, जो तुम्हारे मन में आया है ना, वो लालच नहीं है मेरे बच्चे, वो कोई आस जागृत हुई है तुम्हारे अंदर और वो मेरे ही कारण हुई है। जो तुम चाह रहे हो ना बार बार कि मुझे ये चाहिए ये चाहिए, तो वो चाहत जो नहीं रुक रही ना, वो चाहत मेरी ही दी गई है। जो तुम्हारे अंदर तीव्र इच्छा उठ रही है ना, वो सिर्फ और सिर्फ मेरे कारण है। मैं तुम्हें देना चाहता हूँ मेरे बच्चे, वो लालच नहीं है। और वो मैं तुम्हें दूंगा मेरे बच्चे, जिसे पाकर तुम बहुत खुश रहोगे। और आजकल ना तुम खुश रहने भी लगे हो। कुछ मेरे बच्चे जो सिर्फ अपने साईं पर भरोसा करते हैं, मुझ पर भरोसा करते हैं, वो खुश भी रहने लगे हैं। और ये देखकर मैं बहुत खुश हूँ कि मेरे बच्चों को मुझ पर विश्वास है। और सुनो, अपने कुछ बच्चों से कहना चाहता हूँ कि अपनी सोच पर ना थोड़ा सा गौर करो मेरे बच्चे। अगर वो गलत दिशा की तरफ जाती है ना, तो उसे सही रास्ते पर लेकर आओ, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि तुम किसी गलत दिशा की तरफ जाओ। खुश रहो, बहुत सारा प्यार मेरा। आज का रात्रि साई संदेश समाप्त हुआ।